हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेनली एनटीपीसी की जो वैकेंसी है आने वाली, जो इसका स्किल टेस्ट होने वाला है, उसकी कट ऑफ क्या जाएगी और उसकी जो कट ऑफ है लो जो जाएगी उसके फैक्ट क्या क्या हैं। तो हम फैक्ट पर आज बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए और अगर आप चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो इस वीडियो में हम मेनली जो बात करने वाले हैं वो एनटीपीसी के सीबीटी 2 की आंसर की आ चुकी है और उसके बाद जो आपकी जो कट ऑफ है वो लो रहने के चांसेस क्या हैं, वो इस वीडियो में हम लो रहने के जो चांसेस हैं वो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, फैक्ट क्या होंगे। तो देखिए, सबसे पहला जो फैक्ट है इसके अंदर, आप वीडियो को समझिएगा। सबसे पहला जो इसके अंदर फैक्ट है कि नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन जो है इस बार नहीं किया जाएगा। बहुत से जो यूट्यूब चैनल हैं वो 2016 की जो कट ऑफ है उसके आधार पर 2022 की कट ऑफ को हाई बता रहे हैं। तो 2016 में जो है नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस था वो एप्लीकेबल था, लेकिन 2022 के अंदर अब सीबीटी 2 में आपका नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस है वो नहीं है, इसलिए जो आपकी कट ऑफ है वो लो रहने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। आप एक एग्जांपल से समझिए, मैं इस एग्जांपल को बार-बार दे, देता हूं आपको। 8 टाइम्स कैंडिडेट जो हैं लिए जाने हैं। बहुत से कैंडिडेटों के जो नंबर हैं वो 90 प्लस हैं, 90 प्लस हैं। तो जाहिर सी बात है, अब जिनके नंबर कम हैं उनको ऐसा लग रहा होगा कि 90 प्लस कैंडिडेट जो हैं वो ही पोस्ट ले जाएंगे, बाकी हमें पोस्ट नहीं मिलेगी। लेकिन आप एक बात समझिए, 90 प्लस जो कैंडिडेट हैं, अगर 7 लाख के अंदर से वो कैंडिडेट अगर मान लीजिए आप कि 5000 भी हैं, तो 5000 पोस्ट ही तो आपको 90 प्लस वालों को देनी है। बाकी की जो 30,000 पोस्ट हैं वो तो एवरेज कैंडिडेट के लिए है ना, और 5000 से ज़्यादा कैंडिडेट के अगर सीबीटी 2 के अंदर 90 प्लस हैं तो आप भी ये जानते हैं कि वो कितना सच है, क्योंकि एग्ज़ाम आपने भी दिया है, एग्ज़ाम का जो लेवल था वो ऐसा नहीं था कि कोई भी कैंडिडेट जो है 90 प्लस तक पहुंच जाए। तो ये मैंने आपको क्लियर कर दिया है लो कट ऑफ का दूसरा फैक्ट। अब तीसरा फैक्ट आप देखिए कि हर पोस्ट के लिए 8 गुना कैंडिडेट जाएंगे।
ये इस चीज़ में मैं बताने वाला हूँ कि एवरेज आपकी जो कट ऑफ है एवरेज जाएगी, वो क्यों जाएगी। एट एट गुना कैंडिडेट आपके इसमें जाने हैं। एट गुना कैंडिडेट में अगर मान लीजिए फर्स्ट जो बंदा है उसके नब्बे हैं, लेकिन जो सेकंड बंदा है, थर्ड बंदा है, ऐसे कर करके जो एट बंदा है, आठवां बंदा, उसके मान लीजिए आप अड़तालीस नंबर आए हैं, अड़तालीस number, forty eight, sorry forty eight marks आए, तो आपकी कट ऑफ जो टाइपिंग के लिए लगेगी वो तो फोर्टी एट लगेगी, जाहिर सी बात है। और फोर्टी एट लगने के बाद जब आपकी टाइपिंग क्लियर हो जाएगी, यानी कि आप टाइपिंग कर देंगे, फिर आपकी आएगी पोस्ट प्रेफरेंस, जो कि बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली है आरआरबी की वैकेंसी के अंदर, फाइनल वैकेंसी के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली है पोस्ट प्रेफरेंस। अगर आपने नब्बे प्लस अटैम्प्ट करके अपने नब्बे प्लस स्कोर रो मार्क्स ला लिए हैं, और अगर आपने मान लीजिए लेवल सिक्स में आपके नब्बे हैं, लेवल फाइव में आपके एट्टी फाइव हैं, लेवल थ्री में आपके एट्टी फाइव हैं और लेवल टू में आपके नाइन्टी हैं, लेकिन आपने जो है प्रेफरेंस जो है वो लेवल थ्री को दिया है। एक मिनट में कलर चेंज कर लेता हूँ। लेवल थ्री को दिया है आपने फर्स्ट फर्स्ट प्रेफरेंस, उसके बाद आपने लेवल टू को डाला है, उसके बाद आपने लेवल सिक्स को डाला है, उसके बाद आपने लेवल फाइव को डाला है। अगर आपने इस तरीके से पोस्ट प्रेफरेंस दिए या फिर आपने जो नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट थी उनका पोस्ट प्रेफरेंस जो है वो पहले डाल दिया है, तो जाहिर सी बात है नॉन टाइपिंग वाली जो पोस्ट है उनकी जो कट ऑफ है वो प्लस टू या थ्री, सॉरी ये माइनस नहीं होगा, प्लस टू या थ्री टाइपिंग वाली पोस्ट से ज़्यादा जाएगी। अगर आपकी मान लीजिए सत्तर जाती है टाइपिंग वाले की, तो नॉन टाइपिंग वाले की आपकी चौहत्तर या तिहत्तर तक जा सकती है इजीली, इतना तो जाएगा ही। हाई कट ऑफ जाने का आप जो सोच रहे हैं कि हाई कट ऑफ चली जाएगी, आप जो टीयर फर्स्ट दे के आए हैं उसके अंदर जो नॉर्मलाइजेशन हुआ था वो काफ़ी ज़्यादा शॉक देने वाला था। उसके अंदर किसी को पंद्रह नंबर मिले थे, किसी को बाईस नंबर मिले थे, किसी को चौबीस नंबर मिले थे। तो इस प्रकार से जो फाइनल स्कोर था वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया था, इसलिए कट ऑफ जो है हाई लगी थी। लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं है। इस बार जो आपने नंबर पाए हैं, अगर मान लीजिए आपके तिरसठ नंबर आए हैं और आपको टाइपिंग के लिए बुला लिया है, टाइपिंग के लिए आपको बुला लिया है तिरसठ नंबर पर ही, लेकिन आपने पोस्ट प्रेफरेंस को अच्छे से डाल रखा है, आपने टाइपिंग वाली पोस्ट को ही पहले प्रेफरेंस पे अपने डाला है, तो आपको हो सकता है कि तिरसठ नंबर पर ही जो है एक पोस्ट मिल जाए। लेकिन वहीं अगर दूसरा कैंडिडेट है, उसके मान लीजिए 72 मार्क्स हैं और उसने नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट को फर्स्ट प्रेफरेंस पे डाला है, तो अगर उसकी नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट की जो कट ऑफ है वो 73 जाती है, बाई चांस उसका एक नंबर कम जाता है, तो वो टाइपिंग वाली पोस्ट के लिए आएगा और टाइपिंग वाली पोस्ट उसको जब मिलेगी तब ये वाला बंदा अपनी वैकेंसी को छोड़ेगा या फिर इस पर एलिजिबल नहीं होगा, क्योंकि इसकी जो पोस्ट प्रेफरेंस है वो टाइपिंग वाली पोस्ट है। रेलवे का जो पोस्ट देने का तरीका है इस बार वो 2016 से चेंज है, तो इसलिए इस बार आप घबराइए नहीं, जो कट ऑफ है आपकी कट ऑफ वो लो ही जाएगी। लो का मतलब ये है कि 120 में से आप अगर लो समझे कि 30 चली गई तो ऐसा नहीं है। लो का मतलब है एवरेज। 120 में से आपके 60% अगर मैं मानता हूं तो 70 नंबर तक आप यूआर के लिए एलिजिबल हो जाएंगे अगर आपके 70 प्लस नंबर हैं। अगर आप कैटेगरी से हैं, एस सी एस टी हैं, तो आपको 55 प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जा सकता है। इस वीडियो में जो फैक्ट थे वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिए हैं सारे, और आशा करता हूं कि आप भी समझ गए होंगे कि रेलवे का जो प्रोसेस है वो क्या है। टाइपिंग के लिए जो इन्होंने स्पीड मांगी है वो मात्र 30 वर्ड पर मिनट है, तो आप टाइपिंग के लिए तैयारी कीजिए और जो मिस्टेक्स होंगी आपकी वो 10 टाइम्स, यानी कि अगर आपकी 4 मिस्टेक होगी तो उनको 40 कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से जो है R B I, R R B sorry, वो टाइपिंग के लिए आपकी स्पीड को कैलकुलेट करेगा। लो कट ऑफ के बारे में मैंने आपको सब बता दिया है, कैसे जाएगी, क्यों जाएगी, क्या रीज़न है। आशा करता हूँ आप समझ समझ गए होंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।